उत्तर प्रदेश में saharanpur की देवबंद पुलिस ने बहुचर्चित यशपाल चौधरी हत्याकांड का खुलासा करते हुए उसकी भतीजी समेत तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक निदेश प्रभु ने आज यहां संवाददाताओं को हत्याकांड के खुलासे की जानकारी दी। उन्होंने बताया कि यशपाल की भतीजी शिवानी का गांव के ही अंकुर नामक युवक से प्रेम संबंध था। इन संबंधों को लेकर यशपाल ने साल 2012 में अंकुर की पिटाई कर दी थी। अंकुर को ये आशंका थी कि यशपाल उसकी हत्या भी करा सकता है। इसी बात पर अंकुर ने अपने मित्र मनीष राठौड़ के साथ मिलकर 8 अक्टूबर को यशपाल सिंह उस समय हत्या कर दी थी जब वो अपने गांव मिरकपुर से बाइक पर देवबंद आ रहा था। उन्होंने बताया कि शिवानी ने ही अंकुर को चाचा के बाइक से कहीं जाने की सूचना दी थी। उसके बाद अंकुर बगैर नवंबर नंबर की स्कूटी पर अपने साथी को लेकर गया और मानकी गांव के पास पीछा कर यशपाल की गोली मारकर हत्या कर दी थी। पुलिस ने गिरफ्तार हत्यारोपियों के पास से 12 बोर की दुलाली बंदूक, एक तमंचा, 10 कारतूस और हत्या के में प्रयुक्त स्कूटी बरामद की है। उन्होंने बताया कि इस हत्या के सिलसिले में सात लोगों को नामजद किया था। छह आरोपियों को 26 अक्टूबर को ही गिरफ्तार कर लिया गया था, जबकि एक आरोपी अनुज अभी भी फरार चल रहा है, जिसकी तलाशी जारी है। प्रभु ने बताया कि गिरफ्तार तीनों आरोपियों को जेल भेज दिया गया है।